टिक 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 वक्त पदल रहा है जिन्दगी भी लोगों की आखों में अपने प्रती जिम्मेदारी देखी फिर उसे निभाते निभाते कैसे बड़े हो गए पता ही नहीं चला आज तुझे हाथों में लेकर तेरी आँखों में वो हसी देख आज वो बच्पन फिर से याद आता है क्या यहीं प्यार है जैसे तुम मुझे देखते हो मुस्कुराते हो शायद यही प्यार है तुम्हारी आँखों की वो चमक जिसे देख की मैं हस्ती हूँ मुस्कुराती हूँ खुश हो जाती हूँ शायद यही प्यार है कैसे बताओं मैं तुम्हें कितना चाहते हैं हम क्या यही प्यार है क्या यही प्यार है यही प्यार है शायद तुम्हें शायद शायद खुश हूँ ज्यार बद्धाई एक जी प्राउट यहीज़ इंदेता है अर भी सुक्योटिव से वकी सारी पाच और और छे बज़ रहे होंगे तो भी चाहे बता दीओ शाय क्योंगे और फिर इतने दिन के शुरुआत कर लिए से पहले पानी पी रख है मैंने झाल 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 हैं वो पानी की प्यास है सांज हो गई है पौधों में भी पानी चाहिए जमीन भी सुख गई है उन्हें भी पानी चाहिए सांज कितना प्यारा होता है हर चीज ठकी ठकी सी होती है पर मुस्कुरा रही होती है समय है पूजा करने का आरती करने का समय है मुस्कुराने का इश्वर की चड़नों में खुद को अर्पित करने का आए वक्त धमजा थोरा ठहर जा खुश हो लेने दे इस पल में मुस्कुरा लेने दे मुझे इन पौधों के साथ आए वक्त थोरा ठहर जा हसना चाहती हूँ इन पौधों के साथ इन आश्मानों में उरना चाहती हूँ आए वक्त थोरा ठहर जा जैसे ही सूरज ढलता है, संध्या होता है, वैसे ही रसोई घर में बीनी बीनी सी खुश्बू वाली जूले जलाए जाते हैं, खाना बनता है, स्वाधिष्ट पकवान बनते हैं, तो आज हमारे घर में बन रहा है, आलू, बैगन, सिम्ला मिर्च की सबजी, बहुत कम मसालों के साथ, और बहुत ही स्वाधिस्ट, बहुत सिंपल बनाया है मैंने इसे, अगर दिल करें तो बनाईएगा जरूर, और बताईएगा कि आपको कैसा लगा, मसाले आप अपने हिसाथ से डालिए, थोड़ा कम, थोड़ा ज्यादा, जैसा आपको अच्छा लगे, नमक की तरह, कभी ज्यादा, कभी कम, और सबजी का खटापन भी आप अपने हिसाथ से रखिए, मैंने तो टमाटे डाला है, थोड़ा सा खटास पसंद है मुझे, के अ आपने हिसा उत का जापने हिसा य दोड़ा गरे खटास ए cheap cooked तरह our ऐने हिसा जपका गठापने हिसारी झाल संदीब जी आ गए है तो उनके लिए मैंने दही पूरी चाट बनाई है पापड़ी को दही में सोप कर लिया दही थोड़ी सी मीठी थी और फिर उपर से चाट मसाले वगेरा टाल दिये एक आलू काटके डाला थोड़ा सा नमक डाला और खीरा प्याज थनिया पता हरी मिर्ची से सजा दिये अपने इस प्यारी सी चाट को और उपर से चटनी डाले इमली की मिर्थी वाली चटनी इमली की खटी वाली चटनी मुझे खटी वाली चटनी बहुत पसंद थोड़ी से लाल मिर्च ताकि थोड़ा तिखापन का एहसास हो और फिर उपर से थोड़ी पूरियों को करश करके डाला थोड़े से चनाचूर डाले बस तयार हो गया हमारा चार्ट और फिर बनाया सबजी के इंडिंग करी मैंने सभी ने खाना खाया इंजॉय किया खाने को चार्ट को पैसे संदीब जी को चार्ट बहुत पसंद आई थी वो और अब मैं बैठी हूँ खाना खाने के लिए एक चोटी सी बाइट जिस्प में हो हर चीज़ का मज़ए नमक मसाले मीठा खटा सब कुछ और साथ में एक चोटा सा प्याज खाके मज़ए ही आगिया रात का खाना जितना स्वादिश्ट होना नीन भी उतनी प्यारी आती है वैसे मुझे बहुत पसंदे प्यास के साथ खाना खाना कईयों को नहीं पसंदे पर मुझे पसंदे